हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। और सर्दियों का सीज़न चल रहा है तो ऐसे में आज हम बनाएंगे बैंगन, मूली, टमाटर और बड़ी की बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सब्जी, जिसे आप एक बार बना के खाएंगे तो चिकन भूल जाएंगे। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने लिया है एक बड़े साइज का बैगन, एक मूली, दो टमाटर, दो आलू, दो प्याज। और अब हम आलू को इस तरीके से पीलर से छील करके इसके छिलके उतार लेंगे और सेम तरीके से ही हम प्याज को भी छील लेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने आलू को छील लिया है और यहाँ मैंने बैगन, आलू, मूली, प्याज सभी को अच्छे से धो के वॉश कर लिया है। और अब हम एक चॉपिंग बोर्ड लेंगे और इस पे इस तरीके से बैगन को कट कर लेंगे। बैगन को बीच में से काट कर हम इसे लंबे लंबे टुकड़ों में कट कर लेंगे और अब हम इसे दूसरे साइज से भी कट कर लेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने स्क्वायर शेप में बैगन के सब्जी को कट कर लिया है। सेम तरीके से हम दूसरे बैगन को भी लंबे लंबे टुकड़ों में काट करके इसे बीच में से कट कर लेंगे। सेम तरीके से हम सारे बैगन को कट कर लेंगे। बैगन को हमें बड़े बड़े टुकड़ों में ही काटना है क्योंकि बैगन बहुत जल्दी गल जाते हैं। और ये देखिए यहाँ मैंने सारे बैगन को बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। और सेम तरीके से हम मूली को काट लेंगे और इसके डंठल अलग कर लेंगे और इसके पत्तियों को भी बारीक बारीक कट कर लेंगे। और अब हम मूली को भी बीच में से काट लेंगे और इसके साइड को भी कट करके अलग कर लेंगे और इसे राउंड शेप में या आपको जैसा इजी लगे आप वैसा काटें। यहाँ मैंने इसे राउंड शेप में कट कर लिया है। और ये देखिए यहाँ मैंने मूली को भी अच्छी तरीके से काट लिया है। सेम तरीके से हम आलू को भी बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लेंगे क्योंकि आलू भी सब्जी के साथ इजीली गल जाएगा। और ये देखिए यहाँ मैंने आलू को भी अच्छी तरीके से कट कर लेंगे। और अब हम प्याज लेंगे। प्याज को भी हम इस तरीके से बड़े टुकड़ों में ही स्लाइस में कट कर लेंगे जिससे प्याज हमारे इजीली कट जाएंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने प्याज को भी अच्छे से बारीक कट कर लिया है। अगर आप प्याज खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं। बिना प्याज के भी ये सब्जी बहुत ही अच्छी बनती है। और ये देखिए यहाँ मैंने सारे सब्जियों और टमाटर को अच्छी तरह काट लिया है। और अब हम एक कढ़ाई लेंगे, गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और कढ़ाई को गर्म होने देंगे और इसमें दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। यहाँ मैंने सरसों का तेल का यूज़ किया है, आप इसकी जगह ऑलिव ऑयल या किसी और भी कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल से ये सब्जी बहुत अच्छा बनता है। और अब हम इसमें बड़ियाँ डालेंगे। बड़ी डाल करके हम इसे मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए अच्छी तरह ऑयल में भून लेंगे। और ये देखिए बड़ी का कलर चेंज हो गया है और बड़ी भी हमारी अच्छी तरह तेल में भुन गए हैं या फ्राई हो गए हैं। और चलिए अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। इससे ज़्यादा बड़ी को ना भुने, नहीं तो इसका स्वाद कड़वा हो सकता है।
और ये देखिए, यहाँ मैंने सारे बड़ी को प्लेट में निकाल लिया है। और चलिए अब हम बचे हुए तेल में एक चम्मच पाँच फोरन देंगे। पाँच फोरन यहाँ पाँच मसालों का मिक्स है। और अब हम इसे तेल में डालेंगे। तेल में डालकर इसे अच्छी तरह क्रैक होने देंगे। अगर आपके पास पाँच फोरन ना हो तो आप इसमें जीरा और सरसों डाल करके भी इस सब्जी को बना सकते हैं। और अब हम इसमें बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे। प्याज डालकर गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पे हम इसे एक मिनट के लिए चलाते हुए अच्छी तरह भून लेंगे। और अब हम इसमें दो तेज पत्ता डालेंगे और इसे भी अच्छी तरह मिला लेंगे। आप इसे मिक्स वेज भी कह सकते हैं क्योंकि ये काफ़ी सारी सब्जियों को मिक्स करके बनाया जा रहा है। और अब हम इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। पेस्ट डालकर हम इसे भी चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छी तरह भून लेंगे, जिससे अदरक लहसुन का कच्चापन ख़त्म हो जाएगा और पेस्ट हमारा अच्छी तरह भुन जाएँगे। इस सब्जी को आप एक बार घर पे ज़रूर बनाएं। ये बनाना जितना ज़्यादा आसान है, खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी है। और अब हम इसमें कटे हुए आलू डालेंगे और कटे हुए मूली डालेंगे। अपनी पसंद के और भी सब्जियां इसमें ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसमें कटे हुए बैगन डालेंगे। ये सब्जियां डालकर हम इसे हाई फ्लेम पे चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए अच्छी तरह भून लेंगे, जिससे सब्जियों का कच्चापन ख़त्म हो जाएगा और सब्जी हमारे सारे इंग्रेडिएंट के साथ अच्छी तरह भुन जाएंगे। सब्जियों को भूनते हुए दो मिनट हो गए हैं और अब हम इसमें एक चम्मच या स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और इसमें हम डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, एक चम्मच और आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और इसमें एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। इस टाइम पे गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच मिर्च पाउडर डालेंगे और अब हम इसमें दो हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च आप बारीक कट करके भी डाल सकते हैं। और अब हम इसे चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे मसालों के साथ सब्जियों को अच्छी तरह भून लेंगे, जिससे मसाला भी जले ना। और आप देख सकते हैं मसाले हमारे सब्जियों के ऊपर अच्छी तरह से कवर हो गए हैं। और ये देखिए, यहाँ मैंने मसालों को सब्जियों के साथ अच्छी तरह भून लिया है। और अब हम इसमें फ्राई किए हुए बड़ी डालेंगे। बड़ी डालकर और अब हम इसमें कटे हुए दो टमाटर डालेंगे। यहाँ मैंने टमाटर को रफली कट कर लिया है क्योंकि ये सीजनल टमाटर है और ये बहुत जल्दी अच्छी तरह से गल जाते हैं। और अब हम टमाटर को सब्जियों के साथ चलाते हुए अच्छी तरह मिला लेंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे, जिससे टमाटर भी सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएगा।
और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने सारी सब्जियों को अच्छी तरह से भून लिया है और अब हम इसमें एक छोटा कटोरी पानी डालेंगे। पानी डालकर हम इसे ढककर मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। और ये देखिए पाँच मिनट हो गए हैं। हम सब्जी को एक बार अच्छे से चलाते हुए मिला लेंगे और हम इसे चेक कर लेंगे। और ये देखिए सब्जी हमारी अभी अच्छे से गली नहीं है। हम इसे ढक कर मीडियम फ्लेम पे ही और पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। और आप देख सकते हैं सब्जियों को पकते हुए टोटल दस मिनट हो गए हैं। और ये देखिए सब्जी हमारी अच्छी तरह से गल गई है। हम इसे इस तरीके से चेक कर लेंगे। मूली और आलू हमारी अच्छे से कट रहे हैं, इसका मतलब है कि सब्जी हमारी पूरी अच्छे से पक गई है। और अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला डालकर हम इसे भी सब्जियों के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। सब्जियों को अच्छे से मिला करके हम इसे भी ढक करके एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे और पकने देंगे। और आप देख सकते हैं एक मिनट हो गए हैं और सब्जियां हमारी अच्छी तरीके से पक गई हैं। और अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसके ऊपर बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। हरा धनिया डालकर हम इसे भी चलाते हुए अच्छी तरह मिला लेंगे। और आप चाहे तो इसमें पानी डालकर इसे तरी वाली सब्जी भी बना सकते हैं। और चलिए अब हम इसे प्लेट में गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। आप इसे पूरी, पराठा या राइस के साथ खाइए, खाने में बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट होता है। आप इसे देसी तरीका में बोलूँ तो राइस के ही साथ खाएं, ये चावल के साथ खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक शेयर करें। और अब मैं मिलूँगी आपसे एक और नए रेसिपी में।